इस बीच NCW भी एक्टिव हो गई है। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की टीम भी आज bibhav kumar के घर पहुंची और पेशी का समन दिया। bibhav kumar को कल पेश होने के लिए कहा गया है। NCW की अध्यक्ष रेखा शर्मा का कहना है कि इस मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर मुकदमा भी दर्ज हो सकता है। आइए आपको सुनवाते हैं क्या कह रही हैं NCW की अध्यक्ष।
रेखा जी, आपने विभव को बुलाया था, नोटिस भी दिया था, वो आए नहीं। क्या आप करने जा रहे हैं महिला आयोग को स्वाति मालीवाल के मामले में क्या जानकारी?
अ, स्वाति मालीवाल के हम, बारे में जो जानकारी आपको है हम, हमको भी है, लेकिन वो अभी, अ, मीडिया, अ, मेडिकल, अ, कराने के बाद घर पहुंची हैं और मुझे लगता है इसके बाद वो और बात करेंगी थोड़ा सा ठीक हो जाने के बाद। अ, हमने एक इंक्वायरी टीम बनानी है और उनको भेजनी है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि विभव आएगा। अ, उन्होंने अभी तक तो लिया ही नहीं है, अ, हमारे से नोटिस। हमने आज फिर से नोटिस भेजा है पुलिस के थ्रू, नहीं लेते हैं तो हम इंक्वायरी टीम खुद भेजेंगे। सर,
किन सेक्शंस में कार्रवाई की जा रही है, क्या जानकारी आपको मिल पाई?
सेक्शंस पुलिस ने, अ, हमें भेज दी है, मैंने डिटेल आपको पहले भी भेज दी है डिटेल, अ, और मुझे लगता है कुछ एडिशनल चार्जेस भी लगेंगे इसमें।
सीएम के साथ वो नजर आए थे लखनऊ जाते हुए, मीडिया कर्मियों के कैमरे में कैद हुए थे, अब वो दिखाई नहीं दे रहे हैं। क्या बड़े लेवल पर बचाने की कोशिश हो रही है इस तरह की आपको जानकारी किसी तरह की?
बड़े लेवल पे बचाने की ही नहीं, अ, ये बच-, बताने की भी कोशिश हो रही है कि वो केयर नहीं करते हैं अगर एक महिला की पिटाई किसी ने की है। That shows कि कितनी इनसेंसिटिविटी है ये, ये, ये सीएम में, और ये कहना और करने, कथनी और करनी में कितना बड़ा फर्क है इनका।
एक आखिरी सवाल यह है कि क्या कोई और भी नोटिस आएगा, क्या इस तरह की जानकारी है? सीएम केजरीवाल के खिलाफ भी क्या एक्शन ले सकते हैं आप?
मुझे लगता है कि इनके खिलाफ भी, अ, पुलिस को कंप्लेन आने वाली है, मुझे लगता है।
स्वाति मालीवाल की मारपीट मामले में एफआईआर दर्ज होने के बाद delhi police इस मामले की जांच में जुटी है और हमें जानकारी मिल रही है कि इस मामले की जांच के लिए delhi police की टीम वारदात की टाइमलाइन तैयार कर रही है और घटना वाले दिन का पूरा सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स तैयार कर लिया गया है ताकि यह पता किया जा सके कब, कहां, क्या हुआ और फिर उसी सीक्वेंस के हिसाब से सीसीटीवी खंगाली जाएंगी। इसके लिए पुलिस सीएम के आवास, सीसीटीवी लगाने वाली कंपनी से भी संपर्क करेगी और सीसीटीवी फुटेज की मांग करेगी। आपको बता दें कि केजरीवाल के घर के बाहर आठ सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। चूंकि मुख्यमंत्री केजरीवाल का घर है तो कंपाउंड के अंदर भी बहुत सारे सीसीटीवी कैमरे होंगे, उनकी फुटेज भी delhi police खंगालेगी। delhi police की क्राइम ब्रांच पूरे केस की जांच में जुटी है। टाइमलाइन और सीक्वेंस बनाने के बाद delhi police इस बात की जांच करेगी कि तेरह मई को स्वाति मालीवाल कितने बजे सीएम हाउस पहुंची, सीएम हाउस के गेट पर उन्हें कौन कौन मिला, गेट पर जिस जिस से मुलाकात हुई उन सबके बयान दर्ज किए जाएंगे। जानकारी के मुताबिक स्वाति मालीवाल टैक्सी से सीएम हाउस पहुंची थी। ऐसे में delhi police उस टैक्सी ड्राइवर का भी बयान दर्ज करेगी। केजरीवाल के घर में स्वाति मालीवाल से कौन-कौन मिला था, इस बात की जांच होगी। और जब वो रेडियो, वीडियो रिकॉर्ड किया गया, वो किसके मोबाइल से रिकॉर्ड किया गया, उस वीडियो के आगे और पीछे क्या है, उस बात की भी जांच होगी और वो मोबाइल भी पुलिस जब्त कर सकती है।